EPF सभी सैलरी पाने वाले कर्मचारियों की EPFO की तरफ से चलाई जाने वाली रिटायरमेंट सेविंग स्कीम है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन 20 या उससे अधिक कर्मचारी वाले संस्थाओं के कर्मचारियों को PF में निवेश करने की अनुमति देता है। EPF स्कीम के तहत एक कर्मचारी को अपने बेसिक सैलरी का 12 फीसदी योगदान करना होता है। इसी के साथ नियोक्ता की तरफ से उतना ही योगदान दिया जाता है। रिटायरमेंट के बाद कर्मचारी की ब्याज के साथ बड़ी रकम मिलती है और EPS के तहत पेंशन भी मिलता है। EPFO EPFO का एक मेंबर 10 साल तक फंड में योगदान करने के बाद EPS के तहत पेंशन पाने के योग्य हो जाता है। इसलिए कर्मचारियों को सलाह दी जाती है कि पुराने EPF अकाउंट को बंद करने की जगह नौकरी बदलने के बाद पुराने EPF अकाउंट को नए नियोक्ता के पास ट्रांसफर करें। जी हाँ, तो ये पूरा प्रोसेस है, आपको बताने वाला हूँ आज मैं डिटेल में कि कैसे आप जो है नौकरी बदलने पर ऐसा कैसे आप पूरा जो पैसा है ट्रांसफर ऑटो ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आपको बता देना चाहेंगे आज दोस्तों, हम इस बारे में पूरे डिटेल में आपको जानकारी दी जाएंगी। EPF मेंबर को 12 डिजिट का नंबर मिलता है जिसे यूएन का EPFO जारी करता है। EPFO नौकरी बदलने पर EPF अकाउंट को ऑटोमेटिक ट्रांसफर करने देता है। ऑटोमेटिक फंड ट्रांसफर कैसे होता है ये आपको बता दूं कि जब कोई व्यक्ति एक संस्था से जुड़ता है उस समय नियोक्ता उससे समग्र घोषणा पत्र भरने के लिए कहता है, जिससे एफ इलेवन भी कहा जाता है। इस फॉर्म में बेसिक बेसिक जानकारी और यूएएन के बारे में पूछा जाता है। अगर यूएएन आधार नंबर से जुड़ा हुआ है तो पिछले कंपनी की तरफ से वेरीफाई है तो PF ऑटो ट्रांसफर प्रोसेस के बारे में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आ जाता है। इन बातों पर ध्यान रखने की जरूरत है। सबसे पहले यह सुनिश्चित करें कि ऑटो ट्रांसफर प्रोसेस के लिए यूएएन दर्ज है कि नहीं। अगर कर्मचारी ने ऑटो ट्रांसफर प्रोसेस रोकने का अनुरोध नहीं किया तो मैसेज मिलने से 10 दिन के अंदर ऑटो ट्रांसफर अपने आप हो जाएगा। ऑटो ट्रांसफर प्रोसेस तब शुरू होगा जब कर्मचारी की नई कंपनी उसके नए EPF अकाउंट अकाउंट में जमा जो पहला जमा यो, पहला जमा योगदान राशि देगी। जैसे ही वो नई कंपनी देगी वो ऑटोमेटिकली आपका जो अकाउंट है वो पुराने से नए वाले में ट्रांसफर हो जाएगा। अगर कर्मचारी का यूएएन पिछली उसकी पिछली कंपनी की तरफ से वेरीफाई नहीं है तो कर्मचारी अपने EPF ट्रांसफर के लिए ऑफलाइन जो करना होगा। तो ये पूरा प्रोसेस है जिसमें कि आप नौकरी बदलने के बाद ऑटोमेटिकली जो है आपका पैसा एक दो एक EPF अकाउंट से दूसरे वाले में चला जाएगा। हालांकि उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, आपका जो अकाउंट रहेगा वो सेम ही रहेगा। तो ये पूरा ऑटोमेटिक प्रोसेस है, इसमें ऐसा कुछ करना तो जैसा ही नया नियुक्त जो है आपका जो नया संस्था से आप जुड़ते हैं, जैसे ही वो पहला ट्रांसफर पहला ट्रांसफर पेमेंट करते हैं EPFO को, वो ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाता है। तो ये एक जानकारी थी जो कि आप लोग के लिए हम आशा करते हैं जानकारी काफ़ी आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। अपनी राय कमेंट में दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट नए जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।